हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित बलराम पांडे, हाजिर हूं एक महत्वपूर्ण विषय में बात करने के लिए। ज्योतिष शास्त्र में गोचर के बदलाव से बहुत सारे योग बनते रहते हैं, तो कुछ तो दुर्योग बनते हैं और कुछ राजयोग। तो ये जो योग की हम चर्चा करने जा रहे हैं, ये बहुत बड़ा राजयोग कहलाता है। राजयोग के श्रेणियों में इसे एक नंबर पे रखा गया है। जो एक नंबर में राजयोग आते हैं उनमें से एक ये भी योग कहलाता है और यह योग बहुत जल्द बनने जा रहा है और इसके प्रभाव से ऐसी कई राशियां हैं, आठ राशियां हैं जिनके लिए ये योग बहुत कुछ लाने वाला है, बहुत कुछ जीवन में, लाइफ में बदलाव होने वाला है। ये योग तो है कुछ समय के लिए ही, परंतु कहते हैं ना कि लाइफ चेंज करने के लिए बस कुछ क्षण ही चाहिए। तो इसीलिए ये गोचर के प्रभाव से ये योग बनने जा रहा है और इसके प्रभाव से आपको बहुत सारी खुशखबरी प्राप्त होने वाली हैं। आपके जीवन में बहुत सारे पॉजिटिव बदलाव होने वाले हैं। ये देवगुरु बृहस्पति और चंद्रमा के युति से बनने वाला गज केसरी योग है। यह योग बहुत जल्द बनने वाला है। यह योग आपको क्या रिजल्ट देगा, आइए जानते हैं। तो जिनके लिए ये योग शुभ हो रहा है, लाभदायक सिद्ध हो रहा है, उन लोगों को ये योग मान सम्मान दिलाएगा, धन दिलाएगा। और या आप संतति की प्लानिंग कर रहे थे, अर्थात आप संतति चाहते थे, तो आप उसकी भी प्लानिंग कर सकते हैं। साथ में जिनका विवाह नहीं हो रहा था उनके लिए ये समय बहुत अच्छा होगा, उनके लिए विवाह का योग भी लाएगा। साथ में यह योग कहीं ना कहीं आपके मन को स्थिरता भी देगा। आपका मन बहुत भटका हुआ था, मन बहुत ज़्यादा टेंशन में था, तो टेंशन से भी मुक्ति प्राप्त होगी। साथ में स्टूडेंट के लिए ये बहुत बड़ा अवसर होगा। यदि आपको एडमिशन लेना है या कोई भी महत्वपूर्ण काम करना है, इस समय आप कर सकते हैं। साथ में देखा जाए तो ये योग कहीं ना कहीं ये जो पुरानी उलझनें थी उन्हें सबको दूर करके और आपके जीवन में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित होने वाला है। आइए जान लेते हैं ये योग कब से कब तक बनने वाला है और किन राशि वालों के लिए ये अच्छा रहेगा और किन राशि वालों के लिए सामान्य स्थिति रहेगी। तो यह योग 10 जुलाई से अठारह बज के संतावन मिनट अर्थात शाम को छः बज के संतावन मिनट से बनेगा और ये योग रहेगा 12 तारीख को पच्चीस बज के संतावन मिनट तक। ये गुरु और चंद्रमा की युति की वजह से इस समय देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और 10 तारीख को चंद्रमा भी यहाँ गोचर करेंगे और 12 तारीख तक गोचर करेंगे। तो ये युति की वजह से गज केसरी योग बन रहा है, जो कि महत्वपूर्ण राजयोगों में से एक माना जाता है, जिसके कुंडली में यदि गज केसरी योग बने तो उसके जीवन में मान सम्मान, धन, यश प्रतिष्ठा, संतति, विद्या, कहा जाए तो सब कुछ वो प्राप्त कर लेता है। तो यदि किसी के जन्म कुंडली में नहीं बना हुआ है योग, यदि तो गोचर के बस यदि आपके कुंडली में ये योग बन रहा है, आपकी राशि में ये योग बन रहा है, तो मैं कहता हूं कि चलो ठीक है, आपको हमेशा तो नहीं पर कुछ समय के लिए तो इस योग का फायदा मिल ही सकता है। तो आइए जान लेते हैं वो कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनके लिए ये योग लाभदायक सिद्ध होने वाला है, सब कुछ देने वाला है। तो सबसे प्रथम राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है मिथुन, तीसरी राशि है कर्क और चौथी राशि है सिंह और पांचवी राशि है तुला और फिर धनु, मकर और कुंभ। ये राशियां आठ राशियां हैं जिनके लिए ये गोचर का प्रभाव, ये गज को गज केसरी का प्रभाव आपको यश प्रतिष्ठा, धन संपत्ति, मान सम्मान आदि आपको दिलाने वाला होगा। और जिनका विवाह नहीं हुआ उनके लिए ये समय होगा कि यदि आप विवाह के लिए अप्रोच करना चाहते हैं, रिश्ता देखना चाहते हैं, ये समय होगा दो दिन का कि इस समय आप इंगेजमेंट के लिए जैसे लोग जाते हैं मिलने, लड़का लड़की देखने जाते हैं, शादी फिक्स करने जाते हैं, तो यदि इस समय करते हैं तो ज़्यादा संभावना बन जाती है कि आपको इसका लाभ प्राप्त हो सकता है। आप जॉब के लिए आप इंटरव्यू देने जाते जाते हैं तो आपको इसका लाभ मिलेगा, तो आपका जॉब लग सकता है। यदि आप कोई महत्वपूर्ण डील करना चाहते हैं तो इस समय आप कर सकते हैं, लाभदायक आपके लिए सिद्ध होगी। बच्चों के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं या और भी कोई काम करना चाहते हैं, ये जो समय है दो ढाई दिन का, इस समय आप अपने सभी कामों को कर सकते हैं।
अब जान लेते हैं चार राशियां हैं जिनके लिए ये गज केसरी योग सामान्य रहेगा, बहुत अच्छा फल नहीं देने वाला है। तो सबसे पहली राशि है वृष, दूसरी राशि है कन्या, तीसरी राशि है वृश्चिक और आखिरी राशि है चौथी राशि, और राशि के क्रम में भी आखिरी राशि है मीन। तो आइए अब हम जान लेते हैं जिनके लिए ये योग बहुत अच्छा फल नहीं देने वाला है, सावधानी बरतना चाहिए आपको। तो उनको एक तो कोई भी आपके आसपास मंदिर हो वहाँ जाइए, भगवान के दर्शन करिए। जितना भी आपके पास समय हो मंदिर में बैठिए, आपसे हनुमान चालीसा या जो भी बनता हो, कोई मंत्र बनता हो, उसको बैठ के मंत्र है तो जप करिए और पाठ बनता है कोई तो उसका पाठ कर लीजिए। और साथ में भगवान विष्णु की आराधना जितनी ज़्यादा कर सकें, भगवान विष्णु को तुलसी का अर्चन करना, भगवान विष्णु के और देवगुरु बृहस्पति और चंद्र के मंत्रों का जप करना, एक माला दो माला जितना ज़्यादा हो सके कम से कम एक माला करिए। और बड़े बुजुर्गों का सम्मान करना, और यदि संभव हो, आसानी से हर घर में उपलब्ध होता है हल्दी, तो उसका तिलक करिए। और संभव हो तो ये जो दो दिन का समय है इसमें आप क्या कर सकते हैं कि यदि आपके पास उपलब्ध हो तो पीले कपड़ा धारण करें या तो फिर सफ़ेद। इससे ये ग्रह का जो प्रभाव है, ये जो योग बन रहा है, इसका आप भी लाभ उठा सकते हैं। और जिनके लिए ये योग अच्छा फल दे रहा है उनके लिए और भी बेहतर फल प्राप्त हो सकता है। तो प्रिय दर्शकों, ये श्रृंखला हमने चालू की है योगों की गोचर वसात जो योग शुभ योग हों या दुर्योग हों बनते हैं, उनका बहुत बड़ा प्रभाव होता है हमारे जीवन में। आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोगों की स्थिति बहुत गड़बड़ होती है पर अचानक चेंज हो जाती है, या कोई बहुत अच्छा काम धाम चल रहा है, बहुत सब कुछ बढ़िया है, पर अचानक एक दो दिन ऐसा समय आता है कि सब कुछ गड़बड़ हो जाता है, हमसे ऐसी गलतियां हो जाती हैं। वो कारण यही होता है कि गोचर वसात बहुत सारे दुर्योग और राजयोग बनते हैं, उनका प्रभाव हमको प्राप्त होता है। तो ये सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। अब योग की श्रृंखला चालू है तो आगे आपको प्राप्त होती रहेगी, ये हमारा प्रयत्न होगा। तो इसे देखना भी चाहिए आपको पूरा, शुरुआत में मत छोड़ दीजिए, पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि यदि आप अधूरी वीडियो छोड़ते हैं तो वहाँ कहीं ना कहीं आप भी कंफ्यूजन में हो जाते हैं, क्योंकि पूरा पता नहीं, चलो फिर दूसरी वीडियो आई तो उसको भी देख लिए, तीसरी देख लिए, तो इससे अच्छा एक वीडियो जो भी देखिए पूरा देखिए और फिर शेयर भी करिए। हो सकता है कि लोगों को मालूम पड़े और उनका भी हित हो जाए।
शेयर करने में कोई तो पैसा लगता नहीं है, तो यदि आप शेयर करते हैं तो इससे और भी लोगों का हित होगा। और कहते हैं ना कि यदि हम किसी का हित करते हैं तो हमारा भी हित खुद हो जाता है। तो इसलिए इसमें कोई पैसा नहीं लगना है। हाँ, थोड़ा आपका समय लगेगा, तो शेयर ज़रूर करिए। और और भी आपके कोई सुझाव हों तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो कैसी लगी और ये श्रृंखला कैसी लग रही है आप लोगों को, ज़रूर कमेंट करके बताइए। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा मुझे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।